हालो कोई है पूरा मेरे को मैनूल ही चला के आना पड़ा तो उपर से लोग मिस्गाइड करते हैं हाँ देखो जी रादा टैम हो गया ते हभीबी नू गड़ी दे उत्ते चाड़ना पया ते आम हैं देख लो मैं कितना खड़ा एनू लेहके अज जी आल इंडिया राइड दा डे हैगा फोर तो मैं जी इस वक्त हूं नंगल में मैं जा रहा हूं बाबा बालकनाथ सोच रहा हूं मैं जो किस्ती होती है किस्ती में अपनी हभीबी साइकल को रख कर एक तो शौट पड़ेगा और दूसरा कुछ एडवेंचर भी होगा सबसे पहले मुझको पास बनाना पड़ेगा तो बाखड़ा डैम को जाने के लिए पास बनाना पड़ता है मेरा एम है जी पल्यूशन फ्री धर्ती को रखना जो मैं एम लेके चला हूं अपनी फैट इबाई के साथ अब मैं आल इंडिया टूर पे निकला हूं तो उसकी श आपने मेरे पिछले वीडियो में देखा होगा जीनों ने नहीं देखा लखे तो मिनवाली मेरी की फारी ओंस मेले देख सकते हैं तो यह निया नंगल है निया नंगल यह लेफ्ट साइब जाएंगे बाखड़ा डैम को और नंगल सीinta को वी जही रास्ता जाता है जाना है तर ने पासे कांट साफ गुर्दवारा अच्छो अधरो जाओ तो यहां पर समय जो है वो सुबह 8 बज़े से लेके शाम के तीन बज़े कर 20 मिनिट तक है तो तीन बज़े तक आप आपना जो पास है वो बनवा लो एंट्री पास बहुत बनवा लिया है फ्री ओव कोस्ट है तो चलो जी पास बनवा लिया फोटो फुटो क्लिक कर ली और कुछ बाई मिले तो उनसे बातचीत हुई और अब जैसे आप सामने वो बोड देख रहे हैं उस पर लिखा है जी आयनू सतुलिज पार्क नंगल कॉंसल मेरे को लोकल्स बता मंदर या से 30 किलो मेटर है और बाखडा डैम 11 किलो मेटर है और कैमरे कुम नहीं कुंगे कुशद्र है जा सकता है उत्से शूट ना करांगा मंदस से आइना नहीं भी वोके वाजी थेंक्यू चलो जी तो यह जी सतली पार्क तो बढ़ी है बैठने को बढ़ी है जहां पर तो शर्मा स्टोर से अब अखडा डैम की तरब जा रहे हैं जी तो जो जो नंगल वाला है वो जुरूर कोमेंट करना मेरे को कि भाई हम नंगल से हैं वाकी नंगल तो एक नंगल की आपको विशेष्टा पताता हूं मैं नंगल एक मीनी चंडीगाड बोल सकते हैं आप सेंगल में आपको चंडीगाड जैसे सेक्टर मिल जाएंगे ग्रीनरी मिल जाएगी पूरा रूल रेगुलेशन यहां पर चलता है काम करता है और यादतर यहां पर लोग सरकारी जोब पर हैं जैसे चंडीगाड में है तो यहां से मैंने पास बनाया था वहां से कोई एक किलो मिटर दूर आपको यह पास की एंट्री करवानी होती है चेक करवाना होता कि आपके पास पास है या नहीं है चलते हैं चलो हसीन बादियां का लुत्फ लेते हैं तो मैंने भी अपनी जो एंट्री यहां पर करवा ली है और अधारकार जो मस्ट है अधारकार तो जूरूरी चाहिए और मैं अभी गेर नंबर वन पर हभीबी को डा दिया है क्योंकि चड़ाई आप देख सकते हो कितनी ज्यादा चड़ाई है जहां पर तो चलो ठीक है अब आगे जाकर ही जहां परमीशन मिलेगी वहीं बात करूंगा आप से मेरे को यहां से आठोव किलो मिटर उएसे सीधी चड़ाई है बांख्ड़ादैम की नंगल से तो यह मेरे को चैनी है यहां पर इतनी शांति है ना दिल करता आ यहीं पर टेंट लगा लो लेकिन यहां पर रहने की परमिशन नहीं है और इस शांती को यहां पर अलविदा कहकर मुझको यहां से 9-10 किलोमेटर और आगे जाना पड़ेगा तो बाख़डा टॉप पे आपको ऐसे फिश मार्किट मिलेगी तो चलो फाइनली हम बाख़डा डैंप पहुंच चुके हैं मुझे थोड़ा सा यह व्यू देखना था जाने को तो मैं उन्ना से भी होकर जा सकता था लेकिन जो किस्ती के निजारे ना अल्टीमेट वह आपको दिखाने है यह यह डीपू है कच्ची मचली का अ यह किस्तियां जा रही है वहां से मेरे को नीचे उतरना पड़ेगा फिर वह जाएंगे दूसरी सेड पूरा अल्टीमेट व्यू आपको दिखाएंगे अगर आप शातला ही जाना चाहते हैं उस पार तो इस रास्ते से आपको जाना होगा और जो सीधा रास्ता चला गया यह चला गया नहादेभी अनंदपूर सब तो पीछे आला तो बाखरा नहीं है कर दो वात तो अच्छान है कर दो बड़ान है जो को पार आपको अल्टीमेट है टीमेट है टीमेट है टीमेट है अलव पाजी यूरी तर तो कोई है नी को गाम वाला भी नी बता रहा भी यह रास्ता है कि मेरे कुर लगता है हलो कोई है कोई नहीं यहां पर जहां पर कोई नहीं है बताने वाला कहां से रास्ता है कि रास्ता कि दर से है कि ओके मेरे पास साइकल है कि वह बोल रहे हैं यह वहां पर लेकिन थोड़ा लाउडली बोलना पड़ता है क्योंकि काफी नीचे है बोल रहे हैं आप वहीं पर रुको मैं आ रहा हूं कि और बद्या जी की आल चाए बद्याग आगा कर दो कर दो को कि तो मैं जी दूसरी साइड में आ गया हूं यह शेपवोडी को रास्ता जाता है अगर वहां से आप नैना देभी साइड से आएंगे तो कस्ती से फिर आप जाएंगे शातला इको तो यह ऐसा रास्ता है और ऐसे आना पड़ता है आप देख सकते हो बाइक को ऐसे लोड कि जाता है फिर ऐसे चार-पांच बंदे उसको पकड़ के उसको बाहर उतारते हैं तो मेरे को भी कुछ ऐसे गाना बड़ा अब यह रास्ता देख लो ऐसे पत्थ्रों वाला रास्ता है तो बड़े अराम से वहां तक हभीदी को पहुंचाना पड़ेगा तो चलो ट्राइ करता ह तो देखो अगर रास्ता ऐसा है ठीड़ा मेड़ा तो हम बिदाउट स्टैंड इसको किसी दिवार के साथ ऐसे खड़ा कर सकते हैं लेकिन यह पीछे आ जाएगी तो इसमें क्या फीचर है इसको हम हैंड ब्रेक लगा सकते हैं ऐसे दोनों ब्रेक जो अतना वह ऐसे हैंड ब्रेक लगा देंगे इससे पिछे नहीं आएगी ठीक है अभी ब्रेकों ने इसको पकड़ लिया है यह इसका फीचर मेरे को बढ़िया लगा तो चलो चलते थोड़ा पानी-पूनी पीते हैं वैसे आपको बदा दो 150 रूपीज लगे हैं वह बोलते हैं बाइक के और सेकल के सेम प्राइज है जलो कोई बाद नहीं जल्दी जल्दी खाना खाते हैं फिर उसके बाद चलते हैं अब जी क्या क्या खाने में अब तो अब भी अभी ठीक नहीं है पूरा मेरे को मैनूल ही चला के आना पड़ा तो उपर से लोग मिस्स गाइड करते हैं रास्ता अच्छा है इस रास्ते से जाओ आप खूदी देख लो कैसा रास्ता है कि अगर पता होता ना बाई तो इस रास्ते से महीं नहीं आता तो आप रास्ता देख सकते हो बहुत ही गलत रास्ते में आगया मैं क्योंकि यहां पर कोई कांटा पत्थर अगर चुप गया ना तो ना नी याद दिला देगा पूरी राथ यहीं पर बठा रहूंगा मैं इसे बाग रहा हूं सारा नीचे से आया आज के बाद जिन्दगी में ना इसक नी लूँगा मैं बोलता रहे तो चार बजे चार पहुंचांगा पता नी लोंबड़ था पता नी शेर था नीचे से क्या क्या करता निकला हाँ देखो जी रादा टैम हो गया ते हभीबी नू गड़ी दे उते चाड़ना पया ते हम आए देख लो मैं के ता खड़ा एनू लेहके बाई योना ने हल्प कीती है केंदे चलो मैं शात लाई तक जाना है ते मैं विल्कुल नी थो आनू गेंदा इस रास्ते तो आऊ हाँ जेत वाड़को बाइक है कोई सप्लेंटर बगएर आजा कोई उद्दाधी बाइक ता तुसी लेके आऊ बुल्ट लेके ता इस रास्त हैं मैं अभी हूं शातलाई में तो यहां पर मैंने एक रूम ले लिया था तो अपनी हबी इसको भी रूम के अंदर सेफली खड़ा कर दिया तो बारा बजगे बूख लगी हुई थी किसी अपने खास ने जो खाना पै करके दिया था वो अभी तक खाया नहीं तो इदर सब्सक्राइब करें तो इसको रख देते हैं ताकि गर्म हो जाए तो देखरो इसका कितना फाइदा है रात को भी आप ठंड में खाना गर्म करकर खा सकते हैं तो कुछ चपाती थी किपाती को भी गर्म कर लेंगे तो चलो खाना खाते हैं और थोड़ी सी एटिटिक करेंगे फिर सुएंगे सुबा माथा टेकेंगे उसके बाद देखते हैं